विद्यार्थियों, पूर्व गुप्त काल की आर्थिक प्रगति खासतौर पर व्यापार और वाणिज्य के बारे में हम चर्चा कर रहे थे और आज मैं इसमें बताना चाहूँगी आपको विदेशी व्यापार के बारे में। विद्यार्थियों, भारतीयों के विश्व के अन्य भागों से संपर्क अत्यंत प्राचीन काल से ही रहे हैं। उन्होंने ये संपर्क व्यापार, राजनीतिक प्रभाव एवं सांस्कृतिक आदान प्रदान के माध्यम से स्थापित की। इस क्रम में दक्षिण पूर्वी एशिया के द्वीपों में भारतीय उपनिवेश भी कायम हुए। पूर्व गुप्तकालीन व्यापार एवं वाणिज्य पर तत्कालीन विदेशी लेखकों, अभिलेखों व मुद्रा संबंधी साक्ष्यों से पर्याप्त प्रकाश पड़ता है। साथ ही मैं आपको ये चीज़ भी बताना चाहूँगी पुनः कि पूर्व गुप्त काल से हमारा तात्पर्य यहाँ पर यह है कि मौर्य काल के बाद जब भारत जो है संगठित सब शक्ति था और साथ ही गुप्त काल जब भारत पुनः एक उत्तर भारत में शक्तिशाली साम्राज्य स्थापित हुआ गुप्तों के नेतृत्व में तो मौर्यों और गुप्तों के बीच का जो 500 साल का समय है 200 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईस्वी तक का समय, उस समय भारत में अनेक छोटे छोटे राज्य विद्यमान थे और राजनीतिक एकता यद्यपि स्थापित नहीं थी, लेकिन आर्थिक प्रगति जो है वो निरंतर प्रगति की ओर थी। तो उसी क्रम में हम विदेशी व्यापार की बात करें तो अलग अलग देशों के साथ व्यापारिक संपर्क उस समय थे। सबसे पहले बात करेंगे हम रोमन साम्राज्य से व्यापार और वाणिज्य के बारे में। विद्यार्थियों, यूनान का राजा सिकंदर जो विश्व विजय करने के लिए निकला था तो सिकंदर भारत भी पहुँचा और सिकंदर का भारत अभियान भारत और पश्चिमी विश्व के बीच सक्रिय और रचनात्मक रूप से तेजस्वी संपर्क का कारण बना। सिकंदर के बाद एशिया तथा अफ्रीका के यूनानी सम्राटों के साथ भारत के मौर्य सम्राटों के निकट संबंध स्थापित हुए। मौर्यों के पतन के बाद अनेक जातियाँ जैसे बैक्टीरियाई, यूनानी, शक, कुषाण और पहलव भारतीय भारत आए मध्य एशिया के रास्ते से होते हुए। ईसा की प्रारंभिक शताब्दियों में तत्कालीन पश्चिमी जगत के साथ भारत के घनिष्ठ व्यापारिक संबंध थे और हजारा, रावलपिंडी, इलाहाबाद, चुनार और केरल में खुदाई कार्यों से पूर्व गुप्तकालीन रोमन सिक्के प्राप्त हुए हैं। विद्यार्थियों, इन सिक्कों व यूनानी लेखकों के विवरण से हमें ये पता चलता है कि उस समय रोम के साथ भारत का व्यापार उन्नत स्थिति में था और भड़ोच, कल्याण, सोपारा प्रमुख व्यापारिक केंद्र थे। प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व तक रोमन साम्राज्य से व्यापार स्थल मार्ग से ज़्यादा होता था, परंतु इसके बाद जल मार्ग से ये व्यापार ज़्यादा होने लगा। पूर्वी रोमन साम्राज्य को विलासितापूर्ण वस्तुओं का निर्यात किया जाता था। पेरिप्लस पुस्तक से ज्ञात होता है कि रोमन साम्राज्य को मसाले, मलमल, मोती, हाथीदांत, रत्न व लोहे की वस्तुएँ, मोर एवं बंदर निर्यात किए जाते थे।
रेशम चीन से भारत लाया जाता था, फिर उसे रोम भेजा जाता था। अरिकमेडु व दक्षिण भारत से प्राप्त हुए शराब के दो हत्ते वाले कलश और मिट्टी के कुछ बर्तन ये स्पष्ट करते हैं कि ये वस्तुएँ भारत रोम से आयात करता था, यानी भारत में ये चीज़ें हमारे निर्मित नहीं होती थी। इस व्यापार का प्रभाव विद्यार्थियों अत्यंत महत्वपूर्ण था। भारत में विदेशी मुद्रा पर्याप्त मात्रा में आई। उत्खनन में लगभग पिचासी भंडार जो है रोमन सिक्कों के प्राप्त हुए हैं। नेचुरल हिस्ट्री का लेखक प्लिनी इस व्यापार से इतना दुखी था कि वह लिखता है कि रोम का संपूर्ण सोना भारत जा रहा है। भारतीय मूर्तिकला भी इस व्यापार से प्रभावित हुई। अब हम बात करते हैं अरब, मिस्र और चीन से संपर्कों की। तो मध्य एशिया में भारत के व्यापारिक काफिले हिंदू कुश पर्वत को पार करके बैक्टीरिया की व्यापारिक मंडी तक जाते थे। यहाँ पर चीन, भारत एवं पश्चिमी देशों से आने वाले रास्ते मिलते थे। यहाँ माल का आदान प्रदान होता था, यानी अलग अलग देशों से जो रास्ते आते थे वो यहाँ पहुंचकर अपनी अपनी सामग्री, व्यापारिक सामग्री का आदान प्रदान किया करते थे। भारत के पश्चिमी तट के व्यापारियों के मिस्र की राजधानी अलेक्जेंड्रिया, जो कि विद्या, उद्योग, व्यापार एवं वाणिज्य का केंद्र थी, वहाँ तक जाने का उल्लेख मिलता है। पश्चिम में लाल समुद्र व नील नदी के मार्ग पर प्राप्त हुए सिमोन नामक भारतीय व्यापारी के शिलालेख से हमें ये जानकारी मिलती है कि जब वह आंधी तूफान के कारण मार्ग से भटक गया तो मिस्र जा पहुँचा, वहाँ उसे राजनीतिक आश्रय मिला। इसके बाद मिस्र से भारत का व्यापारिक संबंध स्थापित हो गया। विद्यार्थियों, चीन के साथ व्यापारिक संपर्क कुषाण साम्राज्य की स्थापना के साथ ही मध्य एशिया के स्थल मार्गों से होने लगा था। पेरिप्लस ग्रंथ से हमें यह भी जानकारी मिलती है कि ईसा की प्रारंभिक सदियों में चीन के साथ समुद्री व्यापार होता था। चीनी आयातित जो सामग्री थी, वस्तुएँ थी, उनमें रेशम, रेशम का धागा, कच्चा रेशम, बांस व उससे बनी वस्तुएँ प्रमुख थीं। व्यापारिक संपर्क के अलावा भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति का चीन पर व्यापक प्रभाव पड़ा था और अनेक चीनी यात्री जो है, जो बौद्ध धर्म से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म के बारे में जानकारी जुटाने और अध्ययन करने के लिए भारत आए थे, जिनमें ह्वेनसांग वगैरह के नाम शामिल हैं। अब हम बात करते हैं दक्षिण पूर्वी एशिया के द्वीप देशों से भारत के संपर्कों की। तो प्रिय विद्यार्थियों, जो पूर्व गुप्त काल का जो समय है, उस समय दक्षिण पूर्व में भारत के जो उपनिवेश द्वीप देशों व तटवर्ती देशों में प्रदेशों में स्थापित हुए, उनका प्रमुख लक्ष्य व्यापार करके धन प्राप्त करना था। दक्षिण पूर्व में ऐसे देश निम्न प्रकार थे: मलाया, जिसको आजकल मलेशिया कहा जाता है, कंबोज या कंबोडिया, चंपा जो कि अन्नाम के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर पंद्रहवीं शताब्दी तक विभिन्न हिंदू राजवंशों ने शासन किया। जावा, जो सर्वाधिक भारतीय, महत्वपूर्ण भारतीय उपनिवेश था, सुमात्रा, यह भारत और चीन के मध्य समुद्री मार्ग के बीच सुमात्रा में ईसा के पूर्व ही हिंदू उपनिवेशी आ पहुँचे थे। दक्षिण पूर्वी देशों के साथ विद्यार्थियों संपर्क का मुख्य कारण संभवतः पश्चिम के देशों में बढ़ते हुए भारतीय मसालों की मांग हो सकता है। इसका दूसरा कारण इन द्वीपों में स्वर्ण की उपलब्धता हो सकता है। भारतीय व्यापारी इन द्वीप मार्गों से ही होकर चीन तक व्यापार करते थे। निष्कर्ष रूप में हम ये कह सकते हैं कि इन सुदूर द्वीप देशों में भारतवासी जाकर बस गए थे और उन पर शासन कायम उन्होंने किया। इन द्वीपों पर शायद भारतीय जहाज़ द्वारा व्यापार के लिए वे आए थे। कालांतर में परिस्थितियाँ जब अनुकूल हो गई तो इसके तो वे वहीं पर ही बस गए। इसके बाद हम बात करेंगे सिंहल द्वीप यानी श्रीलंका से व्यापारिक संपर्कों की। ईसा पूर्व तीसरी सदी में सिंहल द्वीप में आपको ज्ञात हो कि अशोक ने अपनी पुत्री संघमित्रा तथा पुत्र महेंद्र को श्रीलंका भेजा था और यहाँ पर उन्होंने एक बोधि वृक्ष की शाखा उनके साथ भेजी थी और उद्देश्य यही था कि बुद्ध का संदेश विदेशों में पहुँचाया जाए, सिंहल द्वीप में पहुँचाया जाए। यहाँ पर बौद्ध धर्म अपने मूल स्वरूप हीनयान में आज भी प्रतिष्ठित है। श्रीलंका पर भारत का राजनीतिक, सांस्कृतिक, सामाजिक एवं आर्थिक प्रभाव पूर्व गुप्त काल में भी रहा। तो विद्यार्थियों, विदेशी व्यापार की बात हमने की, किन देशों के साथ किन किन चीज़ों का व्यापार होता था और निष्कर्ष के रूप में हम ये कह सकते हैं कि ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी से लेकर तीसरी शताब्दी ईस्वी के बीच, यानी जो 500 सालों का समय है, भारत व्यापारिक और सांस्कृतिक दृष्टि से सभ्य विश्व के केंद्र में स्थित था। इसके पूर्व में दक्षिण एशिया के देश और चीन थे तथा पश्चिम में ईरान और रोम के साम्राज्य थे। यह युग आर्थिक समृद्धि का युग था। विदेशों में भारतीय वस्तुओं एवं उत्पादों की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए कृषि, उद्योग धंधों एवं व्यापार वाणिज्य में अत्यधिक प्रगति हुई और भारत में विदेशों से सोना चांदी का आगमन हुआ, क्योंकि उस समय जो विदेशी मुद्रा थी या जो व्यापार होता था तो उसमें सिक्के सोने के जो है आदान प्रदान होता था या चांदी का, जो कि कीमती धातुएँ मानी जाती थी। तो इस प्रकार भारत की आर्थिक स्थिति विद्यार्थियों पूर्व गुप्त काल में समृद्ध थी। अनेक प्रकार के शिल्पों का यहाँ प्रचलन था।
जिनमें वस्त्र उद्योग, धातु उद्योग और हाथी दांत उद्योग प्रमुख हैं। और साथ ही मनका और रत्न उद्योग जो है वो भी उस समय प्रमुख था। और साथ ही ये भी देखा हमने कि जो व्यापारी थे वो अपने हितों की रक्षा करने के लिए विभिन्न संगठनों में संगठित होते थे, जिनको उस समय श्रेणी कहा जाता था। और श्रेणियाँ जो है आर्थिक महत्व तो उनका था ही, लेकिन इसके साथ साथ सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक महत्व भी था। उनका अपना संविधान होता था, न्यायिक संगठन के रूप में भी वो समाज में एक स्थान उनका था। साथ ही अपने सदस्यों की सामाजिक मर्यादा और प्रतिष्ठा की रक्षा भी ये श्रेणियाँ करती थी। और एक बात जैसा कि पहले मैंने कहा था कि आधुनिक बैंकों का काम ये करती थी, यानी ब्याज पर ऋण भी उपलब्ध करवाती थी। और साथ ही हम जो है आज जिस प्रकार बैंकों में एफडी करवाते हैं जिनसे हमें ब्याज मिलता है, उसी प्रकार अक्षय निधि धन या ब्याज पर जो है धन भी ये लोग जमा करते थे। तो इस प्रकार श्रेणी संगठनों का महत्वपूर्ण स्थान था। और साथ ही व्यापार देसी भी होता था, विदेशी व्यापार भी होता था। और देशी व्यापार और विदेशी व्यापार दोनों ही जो है जल व थल मार्ग दोनों ही तरीकों से किए जाते थे। और विदेशों के साथ जिनमें अभी पढ़ा है हमने कि रोम है, ईरान है, मिस्र है और दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों के साथ, द्वीप देशों के साथ, श्रीलंका के साथ पूर्व गुप्तकालीन राज्यों के व्यापारिक संबंध थे, राजनीतिक संबंध थे और सांस्कृतिक संबंध भी थे। तो सारांश में कहा जा सकता है कि पूर्व गुप्त काल में राजनीतिक अस्थिरता का वातावरण रहा होगा, लेकिन आर्थिक प्रगति जो है उसमें कोई कमी नहीं आई थी। आर्थिक जो है प्रगति वो अनवरत रूप से जारी थी और भारत एक समृद्ध जो है आर्थिक स्थिति उस समय रहा। धन्यवाद।